दोस्तो आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ा दिखाने जा रहा हूँ जिसका इस्तमाल हम हर दिन करते हैं और यह है बैट लेकिन यगीन मानिए जो बैट आज मैं आपको दिखाने वाला होना वह सबसे अलग है सबसे यूनीक है आपको इस तरह के बैट्स देखकर आहा मजा आ नेस्ट बैट दूसरे बास साइंटिफिकली प्रूव हो चुकी है बर्ड्स जो अपने नेस्ट बनाती उसे दुनिया का सबसे बेस्ट माना जाता है जी हां उसी की तरस पर यह देखे इंसानों ने भी अपने लिए नेस्ट बैट बना लिया है क्या बात है आप यह देखे के लग भी गया होगा इस बैट के बीच में आप अंडे की शेप का बड़ा पिलो भी टाल सकते हैं आइडिया क्रेटिव है ना नवर ट्यू स्पेस बैट वेल दोस्तों हम आपको दिखा तो हम एक और सूपर क्रेटिव बैट ची हां इसको देखने के बाद आपका देल एक दम चौल में सोने का लेकिन आज करके जो लाइफस्टायल है उसके बाद कहा किसी के पास मौका है कि वह अपनी छट पर नीन लेने जाए इन्ही परिशानियों को देखते हुए इस पीस बैट बनाया गया है जब आप इस बैट पर सोते हैं तो आपको वाकई में ऐसा लगत कि ऐसा कोई बैट ही बन सकता है जी हाँ देखें यह नजारा है स्पेन का आप यह देखें कैसी आप बर्गर बेट बनाया गया है जैसे बर्गर में दो अलग अलग चौपिंग्स होती है वैसी आप यहाँ देख सकते हैं बैट का एक हिससा नीची की तरफ है और दूसरा है बीच में पेटी की तरह एक और पीस लगाएगा इस पेट पर क्या बात है कहते हैं यार जैसे बर्गर को खाने मजहाता है ना वैसे बैट पर सोने में लेकिन नीची आने लगई इस पर सोने मज़ाता है यह बहुत ही अलग किसम का बैट है नमर फूर रोलर कोस्टर बैड दोस्तों कई बार आपने देखा होगा कुछ लोगों को बेट पर रोल होने की आदस होती है। जी हाँ कहने का मतलब यह है कि वो बेट पर लोट पोर्ट होकर सोते हैं। अगर आप बीसी तरह सोते हैं तो दोस्तों आपके लिए बिल्कुल पॉफिक्ट बेड है। जी हाँ यह देखे है रोलर कोस्टर बेट क्या आपने कभी इस तरह का कोई बेट देखा था नहीं ना भई इसे कहते है क्रेटिविटी हालाकि इस बेट को अपने घर पर रखना कोई मजाग बात नहीं है आप यह देखे कितना बड़ा बेट है यार इसके लिए आपके घर मे को कुत्ते के मुकाबले ज्यादा पालते हैं जी हाँ कहा जाता है इसको देखते वए कई सारी यूरूपेन देशों में कैट शेप बैट को बनाया जाने लगा है जी हाँ आप देखे इस बिस्तर को आपको देखकर लग रहा होगा यार वाकई में बड़ा खतरनाक किसम का इस तरह है आप यह देखे कैसे आप बिल्ली को लिटा दिया गया है ये तना बड़ा है कि आपके पूरी की पूरी फैमिली इसमें फिट हो जाए क्या पाद है इसको देखकर लगते है यार दुनिया में हर चीज बिक जाती है आपको नहीं लगता है यह सबसे अलग लेवल जिसको देखने के बाद आपका दिल एक दम खुश हो जाएगा आप यह देखें लिकुट बैट जब आप इस बैट पर सोते हैं तो आपको लगता है मानो आप पानी में तैर रहे हैं जी हाँ आपको ऐसा लगएगा आप पानी में सो रहे हैं नदी में आक्शली दोस्तों हमें आपके कॉमेंट का बहुत इंतिजार रहता है दोस्तो ये है दुनिया का सबसे महगा बैट क्या आपको भी ऐसे बिस्तर पर सोना पसंद करेंगे जो हवा में तेरता है जिसका कोई बेस ना हो आपको लग रहोगा यार ये कैसे पॉसिबल हो सकता है लेकिन मैं आपको बदा दूँ ये सबसे युनीक बैट में से एक है आप देखे इस बिस्तर को ये कैसे हवा में तेर रहा है अब मैं आपको बदा दूँ इसके पूछी का कारार क्या है दोस्तो बात ये है कि जब नीचे मैगनेटिक फोर्स इतनी स्ट्रॉंग हो कि वो बैट को हवा में उठा कर रखे तो बाई किसे बुरा लगेगा ऐसे बैट पर सोने में लेकिन आपको जान के हिरानी होगी दोस्तो ये 8 करोल का बैड है जी हां 8 करोल का यहां तो गिनना पड़ेगा 8 करोल में 0 कित्ते होते हैं कहा जाता है कि इस बेट पर सोने के बाद आप काफी हेल्दी रहते हैं तो अगर आपकी जेब में पैसा है I'm sorry बहुत पैसा है भर भर के पैसा है तो आप इस बेट पर सोने के मज़़े ले सकते हैं किसे शौक नहीं है कि सोने से पहले हो कहानी सुने आप ने भी अपने बच्वर में बहुत सारी कहानिया सने होंगी लेकिन भाई इसको कोई क्रियेटिविटियों बदल देगा ऐसा तो हमने कभी देखा नहीं था आप इस बेट को देखो क्या शानदर तरीके से इसको बनाया गया है किस तरह से इसको स्टोरी बुक की तरह डिजाइन किया गया है कोई भी इस बेट को अपना ले है चोटे बच्चों के लिए तो भाई सहाब ये जन्नत से कम नहीं है कमाल का बेट है और सबसे च्छी बात यह है अब ये बेट हमारे देश में भी अवेलिबल है जी हाँ आप इसको ऑनलाइन मंगवा सकते हैं और अपने बच्चों को सर्प्राइस दे सकते हैं नुमो नाई इस सेल्फ मेकिंग बेट दोस्तों मैं आपको दिखा दो है एक ऐसा बेट जिसको देखने के बाद आप खुद ही बात जी हाँ ये है सेल्फ मेकिंग बेट सबसे पहले आप आराम से देखो काड़ कर देखो आके को देखने के बाद आपको समझ में आ जाएगा इसको सेल्फ मेकिंग बेट क्यों कहा जाता है दोस्तों कई लोग ऐसे होते हैं जिने बैट पर सोने में बहुत मज़ा आता है लेकिन जब बाद आती वेटको ठीक करनेगी तो उसके लि अब मैं आपको दिखाता हूँ भाई एक ऐसा बैट जिसको देखने के बाद आपको लगे का यार यह बैड है या कुछ और है आप देखें यार मतलब कितना खुबसूरत बैड है या हाँ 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 कैटरीना की तरह खुबसूरत है क्या बात दिल में उतर गया एक कैसे भी रोटेट हो जाता है यह उस तरह का बैड है बड़े लोग के लिए जैसे कि छोटे बच्चों के लिए हम हिलने वाले बैड का इस्तमाल करते हैं ताकि उनको अच्छे से नींद आ जाए तो अगर आपको भी हिलत हुए सोने की आदत है तो दि प्राइवेट क्लाउड बैड आपके लिए ही बना हुआ है आपको बता दूँ इस तरह के बैड के सबसे दा डिजाइन किया गया है आप देखे क्या कमाल का डिजाइन है यार कैसा इसको तैयार किया गया है आप देखकर समझ सकते हैं इस बैड पर सोने में यार कितना मज़ा आएगा आपको जान का हिरानी होगी स्पेन देश में इस तरह के बैड का क्रेज बहुत जादा है जी हाँ वहाँ पर जियोमेट्रिक बैट के एक्सपोर्ट दुनिया के बाकी देशों की तुलना में बहुत ज़्यादा किया जाता है अब यार इस ब्रिस्तर की तब बात यह लगए अहाँ एक और ऐसा बैट जिसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है जी हाँ आपको बस होते वक्त अपने आपको जिप कर लेना है यही है इस बैट की खासियत कहते हैं इस बैट को बनाने के लिए कई सारे एक्सपोर्ट ने एक साथ मिल के काम किया जिस देश में ज़्यादा ठंड होती है वहाँ के लिए बैट सूपर हिट है आपको बैट बनाने की भी ज़रूत नहीं है बस आपको जिप को बंद करना है और तियार होगे आपका बैट नमबर थर्टीन यिन येंग बैट दूसरे बात हम जानते कि चीन के लोग भाई अपनी फिटनेस का बड़ा ख्याल रखते हैं इसलिए बनाया गया है ये बैट जिसका नाम है यें येंग बैट आप देखकर समझ गयोंगे इस बैट की खासियत क्या है यहां ये कमाल का बैट आपकी बैट के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है लकड़ी के बैट पर सोना ओवी बिना गद्दे के आप खुद ही समझेए ये आपकी हल्थ के लिए कितना जरूरी है दोस्तों अगर आपको शौक है किसी राजा महराजा की तरह सोनेगा तो इससे अच्छा बैट भई आपको कहीं नहीं मिल सकता बड़ा कमाल का बैट है जो आपको देता है बिलकुल रॉयल लूग कहते हैं इस बैट के चाने वाले बहुत लोग हैं लेकिन सवाल ये कि क्या इसको खरीदना असान है जी नहीं बिलकुल नहीं इस बैट की कीमत बहुत ज़्यादा है लेकिन एक बात तो तैय है ये लुक के संग कमफर्ट में भी बड़ा कमाल का बैट है दोस्तों ये है मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट बैट इस बैट को देखकर भाई किसी को भी प्यार हो जाए इससे आप ये देखे ऐसा लग रहा है मानों गुबारे पर ही बैट बना दिया गया और सबसे अची बात ये है इस बैट को बनाया गया है किस तरह से इसको डिजाइन दिया गया है इस पर सोने का मसा यार विलकुल अलग है आप कॉमेंट करें को बताएं आपको कैसा लगा ये बैट नमर 17 सोस या बैट यार ये भी वड़कामाल गा बैट है कहते हैं साओध अमेरिका देशों में सबसे की लहरे होती हैं वैसे ही ये बैट भी है जीँ हाँ आप ये देखें कैसी साओगर की लहरों की तरह इस बैट को तयार किया गया है क्या बात है किया बात है इस बैट पर सोने में ना बड़ा मदा आता है अब आप इस बैट को भी देख लीजिए, यह है कमाल का बैट, यह आप देख सकते हैं, यह एक डबल स्टोरेज बैट है, जो यहां आराम से दो लोग सो सकते हैं, वैसे इस तरह के जो बैट होते हैं, वो हिंदुस्तान का हॉस्टल में बहुत साथ देखने को मिलते हैं, अब यह देखे इस बैट को, भई यह बात तो हम सभी जानते हैं, फैटल पोजिशन में सोने में सबसे दा मुज़ा आता है, इसी को देखते हैं अब बनाया गया है यह शानदार बैट, कमाल का बिस्तर क्या बात है, आज तो मैं भी अपने बैट पे एक दम चाल कर सा हूंगा, वसे आप मुझे बताईए, इतने सारे बैट में से आपको कौन सब बैट अच्छा लगा, वीडियो चलिए तो लाइक करें, शेयर करें, ऐसी और वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्स्क्राइब करें, बैल आइकन प्रस करें, ताकि हमारी कोई भी वीडियो आप से म वीडियो में तिल देन, बबाई, ठेक केर मेरी चान.